तो दोस्तों पिछले वाले वीडियो में ना लास्ट में मैंने देखा कि कुछ पोर्शन गायब हो गया। हैं, हम कुछ पढ़ा रहे, पढ़ाया जो भी मैंने बहुत लास्ट में वो पोर्शन गायब था, पता नहीं कहाँ डिलीट हो गया। तो हम उसको आज, अ, उसको अभी मैं थोड़ा कंप्लीट किए दे रहा हूँ। जो पिछले एपिसोड में जो डालना था मुझे वो वहाँ से डिलीट हो गया, शायद सेविंग कर, करते वक्त कुछ करप्ट, कुछ क-, फाइल करप्टेड हो गई थी। तो मैं आगे उसी को बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो जैसे कि हमारे पास, हम ये पहले जो पढ़ा रहे थे उसी के आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। जैसे हमारे पास हमको दो वेक्टर दिए हुए हैं, ए और बी वेक्टर, ठीक है, और ए वेक्टर हमारा है A one I, A two J और ए थ्री के ऐसे दिया हुआ है, और बी वन है हमारा B one I plus B two J और ये बी थ्री के वेक्टर। ये दोनों वेक्टर दिए हुए हैं, इसका vector name one, vector name two, A और बी वेक्टर दिए हुए हैं। I J K are nothing but the directions of the X Y and Z axis, और A one, A two, A three are the components of the A vector along these directions, and B one, B two, B three भी कंपोनेंट्स हैं of the B vector along X Y and Z direction, और A one, A two, A three, B one, B two, B three ये न्यूमेरिकल वैल्यूज होती हैं, स्केलर कंपोनेंट्स, ठीक है। अब हमसे कोई बोले कि अगर A vector equal B vector, ऐसे मतलब, मतलब अगर ए और बी आइडेंटिकल हों तो मान लो अलग-अलग लिखे हुए हैं, देखने में अलग लिखे हुए हैं, यहाँ B one, B two, B three, वहाँ A one, A two, A three हैं, लेकिन अगर कोई हमसे बोले कि अगर, अगर ए और बी वेक्टर नाम बदल के लिखे गए हैं, न, शकल बदल दी गई है, बी लिख दिया गया है, लेकिन अगर आइडेंटिकल हो या इक्वल हो तो इससे क्या मतलब है। तो याद रखना कि अगर दो वेक्टर आइडेंटिकल हैं तो, तो क्या होगा कि हमने बहुत अच्छे से समझ रखा है कि अगर वेक्टर जो होते हैं वो डायरेक्शन पर बहुत डिपेंड करते हैं, लगभग मतलब डायरेक्शन पर ही डिपेंड करते हैं, क्योंकि वेक्टर का मतलब ही होता है डायरेक्शनल क्वांटिटीज। तो अगर कोई दो वेक्टर आइडेंटिकल या इक्वल हैं ऐसा और उनके बीच में इक्वल लगा हुआ है तो यानी तो इसका मतलब है कि उनके डायरेक्शनल कंपोनेंट भी इक्वल होंगे, यानी कि उनके आई यानी एक्स एक्सिस के अलोंग जो भी, यानी आई के अलोंग, आई जो लिखा है ना वो क्या है, वो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन है, तो एक्स एक्सिस के अलोंग उनके कंपोनेंट इक्वल होंगे, यानी ए वन होगा बी वन के इक्वल। सिमिलरली वाई एक्सिस के अलॉन्ग कंपोनेंट यानी जे कंपोनेंट ए टू होगा बी टू के इक्वल, और जेड एक्सिस के अलॉन्ग कंपोनेंट यानी ए थ्री और बी थ्री ये अलग अलग इक्वल होंगे। ए वन बी वन के इक्वल होगा, ए टू बी टू के इक्वल होगा और ए थ्री बी थ्री के इक्वल होगा। ये आप हमेशा याद रखिएगा। दो वेक्टर्स अगर इक्वल हैं तो उनके डायरेक्शनल कंपोनेंट भी अलग अलग इक्वल होंगे, यानी उनके आई जे कंपोनेंट, आई जे के जो कंपोनेंट है वो भी अलग अलग इक्वल होंगे। एक तो ये चीज़ हो गई। और अगर कोई हमसे कहे कि ए वेक्टर और जो ये B vector, A and B, अगर ये पैरेलल हैं या कोलिनियर हैं, और कोलिनियर, पैरेलल का मतलब जानते हो ना, जैसे ए वेक्टर इधर बना है, बी वेक्टर इधर बना है, ये तो ए और बी थोड़ा पैरेलल हो गए, उनके बीच में स्पेस होता है, लेकिन उनकी जो डायरेक्शन होती है दोनों की सेम होती है। कि अगर मान लो ये, ये अगर हॉरिजॉन्टल से 45 डिग्री एंगल है तो ये भी 45 ही एंगल होगा, इस वेक्टर का भी हॉरिजॉन्टल से। अगर ये हॉरिजॉन्टल लाइन है तो उनके बीच उनके एंगल इक्वल होंगे, यानी कि अगर दो वेक्टर पैरेलल हैं तो उनके बीच में स्पेस हर जगह सेम होगा और उनकी डायरेक्शन एक ही होगी, इनको बोलते हैं पैरेलल वेक्टर। और कोलिनियर का मतलब है कि अगर ये ए वेक्टर ऐसे था तो बी वेक्टर भी इसी पर होगा, बी वेक्टर भी इसी लाइन पर होगा, एक के ऊपर एक चढ़े होंगे, डायरेक्शन अभी भी सेम होगी। तो कोलिनियर और पैरेललिज्म में अंतर आपको पता हो गया। अगर ए और बी वेक्टर पैरेलल हैं और कोलिनियर है तो क्या होगा, और वेक्टर हमारे ए और बी आई जे के टर्म में ऐसे दिए हुए हैं, बोले तो कंडीशन बताओ, हमने कहा ठीक, तो ठीक है निकालते हैं। तो अभी अभी हमने पढ़ा था कि अगर किसी भी वेक्टर में, जैसे ए वेक्टर है और उसमें अगर किसी स्केलर क्वांटिटी लेमडा से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, ये हमने अभी भी पढ़ा है, पिछले लेक्चर में भी पढ़ा है कि अगर किसी भी क्वांटिटी, किसी भी वेक्टर में अगर किसी स्केलर या किसी न्यूमेरिकल वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड बदलता है, उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड बदलता है। यानी अगर पहले मैग्नीट्यूड इतना था ए वेक्टर का मॉड, आप जानते हैं कि ए वेक्टर का मॉड यहाँ कैसे आएगा, under root A one square plus A two square plus A three square. अगर कोई वेक्टर आई जे के टर्म में दिया होता है तो उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड ऐसे आता है। तो मान लो शुरू में मैग्नीट्यूड इसका ए का ऐसे था तो जब हम किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करेंगे तो केवल वो उसका मैग्नीट्यूड उतने टाइम्स बढ़ जाता है, उतने टाइम्स बढ़ जाता है। लेकिन उस वेक्टर की डायरेक्शन अगर पहले ए कैप थी तो अभी भी ए कैप ही रहती है। किसी भी वेक्टर में स्केलर से मल्टीप्लिकेशन पर सिर्फ उसकी, उसका मैग्नीट्यूड, अगर वो स्केलर लेमडा है तो लेमडा टाइम्स हो जाएगा, लेकिन उसकी डायरेक्शन पर कोई फ़र्क नहीं आएगा। ये हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में, तो आपको याद दिला दिया। तो अगर ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों पैरेलल हैं तो इसका मतलब है कि एक वेक्टर ए को बी वेक्टर के किसी स्केलर के मल्टीप्लिकेशन के तौर पे लिखा जा सकता है। ए को आप लिख सकते हो A equal to lambda B, चाहे तो आप B equal to lambda A भी लिखो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मतलब चाहे ये पहले करके उसमें लेमडा लिखो, चाहे उसमें लेमडा लिखो, जहाँ लेमडा एक स्केलर है, लेमडा is some scalar, कोई न्यूमेरिकल वैल्यू है। तो अगर ए और बी दो वेक्टर हैं, दोनों पैरेलल हैं या कोलिनियर हैं, तो उनको ऐसे लिखा जा सकता है, एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के स्केलर मल्टीप्लिकेशन या स्केलर, हाँ, इस एक वेक्टर को चाहे दूसरे के टर्म में लिखो। ये मेरा जो ये वायर है ना, ये माइक्रोफोन का, ये बहुत परेशान करता है, तो सॉरी, अगर ए और बी वेक्टर दोनों पैरेलल हों या कोलिनियर हों तो आप उनको इस तरह से भी लिख सकते हो, एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के किसी स्केलर मल्टीप्लिकेशन के तौर पे। चूँकि आप जानते हैं कि किसी भी वेक्टर में किसी स्केलर से मल्टीप्लिकेशन किया जाए तो रिजल्ट में की डायरेक्शन में यानी उसकी पैरेललिज्म में कोई अंतर नहीं आता है, या वो कोलिनियर होगा तो कोलिनियर ही रहेगा, सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड बदलता है। तो आप ऐसे लिख सकते हो। चलो आप इसको उठा लो चाहे इसको उठा लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इस वाले सेक्शन को उठाता हूँ और यहाँ वैल्यू रखता हूँ। ए और बी पैरेलल या कोलिनियर है, उनकी कंडीशन निकालनी है। ए और बी हमें आई जे के के टर्म में लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ए की वैल्यू रखो यहाँ से, A one I plus A two J plus A three K equal to lambda अंदर B one I plus B two J और प्लस बी थ्री के।
ये हम बता चुके हैं कि आई जे के के जो कंपोनेंट होते हैं ये स्केलर हैं, यानी न्यूमेरिकल वैल्यू हैं, नंबर्स हैं। तो अगर इस, और ये भी स्केलर है, लेमडा भी स्केलर क्वांटिटी है, यानी कोई नंबर या न्यूमेरिकल वैल्यू, तो कुछ नहीं, बस न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो lambda B one I plus lambda B two J lambda B three और ये K. I J K are nothing but are only indication of the direction. तो अब ये आपके, आपने ये कंडीशन, ये तरीका उठाया था तो आपका ये आया, लेकिन ये वेक्टर और ये वेक्टर के बीच में ये निशान किसका लगा हुआ है? निशान तो लिखा हुआ है इक्वल का, यानी, यानी ये वेक्टर और ये वेक्टर इक्वल हैं। और इसके पहले ही अभी हमने देखा है कि अगर दो वेक्टर इक्वल होते हैं तो उनके डायरेक्शनल कंपोनेंट भी इक्वल होते हैं, अलग-अलग इक्वल होते हैं। यानी इसका जो आई कंपोनेंट और इस वेक्टर का आई कंपोनेंट इक्वल होना चाहिए। इसका आई कंपोनेंट है ए वन और इसका आई कंपोनेंट है लेमडा बी वन, तो यानी ये इक्वल होना चाहिए। इसका आई कंपोनेंट, आप इसका जे कंपोनेंट उठाओ, इसका जे कंपोनेंट है ए टू और इसका J component lambda B two, ये, और सिमिलरली के कंपोनेंट उठाओ तो ये आया। अगर दोनों के बीच में इक्वल हैं तो उनके अलग-अलग डायरेक्शनल कंपोनेंट भी इक्वल होंगे। अच्छा, यहाँ से अगर लेमडा की वैल्यू निकालें तो क्या होगा, लेमडा इक्वल टू आएगा A one upon B one, यहाँ से लेमडा आएगा A two upon B two, यहाँ से लेमडा आएगा A three upon B three, यानी कि A one upon B one, A two upon B two और A three upon B three तीनों इक्वल हैं और तीनों लेमडा के इक्वल हैं। यानी आपको कंडीशन मिल गई ये वाली, कौन सी, A one upon B one equal to A two upon B two equal to A three upon B three equal to lambda. तो मेनली ये आपकी कंडीशन हुई कि अगर दो वेक्टर ए और बी जो कि आई जे के के टर्म में लिखे हुए हैं अपने directional ratios A one A two A three को डायरेक्शनल रेशियोज भी बोलते हैं, भी हमने बताया, तो अगर ये दोनों पैरेलल हैं या कोलिनियर हैं तो उनके ratio A one upon B one, A two upon B two और A three upon B three equal होते हैं, उनको इस तौर पे लिखा जा सकता है। तो ये हुई आपकी कंडीशन दो वेक्टर के पैरेलल या कोलिनियर होने की, अगर वो आई जे के के टर्म में लिखे हुए हैं। ठीक है, तो अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा और समझ में आ गया ना। यही मुझे लगता है पिछले वाले एपिसोड में हम पढ़ा रहे थे, हमने इसको बताया और वो उसकी कॉपी करप्ट हो गई या क्या हो गया, तो ये मुझे उसमें दिखा नहीं, तो मैंने सोचा चलो इसको वापस बता देता हूँ। और अगर मान लो आपका कोई वेक्टर दिया हो ऐसे A one I A two J या ए थ्री के, ऐसे आपका दिया है कोई वेक्टर, के लिखना भूल गए, कहाँ के कैप लगा दिया, जहाँ पर ए वन ए टू और ए थ्री आई जे के डायरेक्शन के लॉन्ग कंपोनेंट हैं और ये न्यूमेरिकल होते हैं। जैसे, जैसे आपका ए वेक्टर मान लो दिया है four I plus five J और प्लस थ्री के, ऐसे इस तरह से, है ना। तो अगर आप से बोला जाए कि इसमें किसी नंबर से मल्टीप्लाई करो, यानी फाइव से मल्टीप्लाई करो, तो कुछ नहीं, नंबर से मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है कि जो ये आई जे के के जो कंपोनेंट है ना, यही न्यूमेरिकल कंपोनेंट, उन्हीं में से इस नंबर से मल्टीप्लाई हो जाता है। तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे फाइव टाइम्स, या इसको कह लो कि इस वेक्टर के मैग्नीट्यूड को हम फाइव टाइम्स कर रहे हैं, तो क्या आया, हमने बताया था ना किसी वेक्टर में किसी नंबर से मल्टीप्लाई करने पर, किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करने पर सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड उतने टाइम्स हो जाता है, उसकी डायरेक्शन में चेंज नहीं आता है। तो अगर इसमें हम फाइव ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिर्फ फाइव टाइम्स हर एक कंपोनेंट हो जाएगा। तो यहाँ हो जाएगा फाइव टाइम फोर यानी twenty I, five times twenty, five into twenty five J और फाइव टाइम्स थ्री, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन के इस साइड से। अगर अभी आप वापस इसमें किसी और चीज़ से भी मल्टीप्लाई कर अप्लाई करना चाहें, मान लो अभी हम इसमें और मल्टीप्लाई करना चाहते हैं थ्री से, तो कोई फ़र्क नहीं आएगा, ये just number to number multiply होगा, ये फिफ्टीन ए आ जाएगा। और थ्री से और मल्टीप्लाई करना था तो आप ऐसे और कर दो तो ये हो जाएगा sixty I, seventy five J और फोर्टी फाइव के। समझ में आया? नंबर ही नंबर आपस में मल्टीप्लाई होते हैं। अगर मान लो आपसे बोला जाए कि दो नंबर हैं, जैसे फाइव प्लस थ्री और इसमें किसी ए वेक्टर से मल्टीप्लाई करना है, तो पहले नंबर नंबर आपस में जोड़ लीजिए, eight A, five plus three eight A, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। लेकिन अगर आपसे दो वेक्टर मान लो दिए हैं, ये ए और एक वेक्टर और मान लो कोई दिया है B, B one I plus B two J plus B three K, तो याद रखना अगर आपसे कोई बोले फाइव ए और प्लस थ्री बी निकालो, तो पहले फाइव ए निकालिए, फिर थ्री बी निकालिए और तब दोनों को जोड़िए। बिल्कुल मतलब मैथमेटिक्स का ही तरीका है, ठीक है, गलती मत करिएगा। स्केलर मल्टीप्लिकेशन जो होते हैं वो just like a mathematical tool की तरह ही, जैसे हम लोग और इक्वेशन सॉल्व करते हैं वैसे ही वेक्टर में भी स्केलर जो मल्टीप्लिकेशन होता है, नंबर मल्टीप्लिकेशन होते हैं, बिल्कुल उसी कॉमन सेंस से यूज होते हैं। तो अभी हम लोगों ने जितना वेक्टर के बारे में पढ़ा, अब नेक्स्ट एपिसोड में, ठीक है, अब हम लोग उस पर एक्सरसाइज करना शुरू करेंगे, ठीक है, उस पर हम लोग ढेर सारे न्यूमेरिकल्स सॉल्व करेंगे और अपने कॉन्सेप्ट्स और क्लियर करेंगे, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।